जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, कुछ दिन पहले ही आप लोग सुने थे कि इंडिया fifth generation fighter एयरक्राफ्टों के जरूरतों को पूरा करने के लिए AMCA प्रोजेक्ट को तेज गति कर रहा है, जबकि इंडिया FGFA प्रोजेक्ट के तहत Russia के साथ और Sukhoi 57 fighter aircraft के डेवलपमेंट में या फिर खरीदारी में आगे नहीं बढ़ेगा। दोस्तों, ये खबर इंडिया के लिए जितना अच्छा था उतना ही बुरा अब Russia के लिए साबित हो रहा है। इंडिया की तरफ से इस घोषणा के बाद Russian aircraft manufacturer के लिए अब Russian Air Force के ऑर्डर को फुलफिल करने के लिए काफी ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है, क्योंकि आप सब लोगों को पता ही होगा कि एक aircraft को डेवलप करने में कितना पैसा खर्चा होता है और अगर एयरक्राफ्टों के ऑर्डर भरपूर तरीके से नहीं आता है तो इकोनॉमिकली कितना नुकसान होता है। और दोस्तों, इसी तरीके का नुकसान का खबर इंडिया के इस डिसीजन के बाद रशियन मैन्युफैक्चररों के बीच में आ रहा है। दोस्तों, 2010 में Russia की तरफ से बनाया हुआ ये Sukhoi Su-57 fifth generation के fighter aircraft पहली बार उड़ान भरा था, जबकि 8 साल के अंतराल तक इन एयरक्राफ्टों का सिर्फ 10 प्रोटोटाइप ही बनाना संभव हो पाया। 2018 तक Russia में ऐसा सिर्फ 10 प्रोटोटाइप था जिसमें ना ही कोई भरोसेमंद और मजबूत तरीन एवियोनिक सिस्टम था और ना ही कोई सेंसर, इवन इसमें इस्तेमाल होने वाला इंजन भी कोई proper fifth generation fighter aircraft का इंजन नहीं था। एयरक्राफ्टों के पास सेल्फ प्रोटेक्शन सिस्टम भी नहीं था और इसीलिए इन एयरक्राफ्टों को एक प्रोटोटाइप का दर्जा दिया जा रहा था। जबकि रशियन एविएशन इंडस्ट्रियों की तरफ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी 2018 को दिखाया गया था, जब उन कंपनियों की तरफ से कहना था कि 2019 के अंत तक दो और 2020 के शुरुआती समय में और दो इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस वर्जन के एयरक्राफ्टों को Russian Air Force के लिए सौंप दिया जाएगा। पर 2019 के दिसंबर महीने में एक fighter aircraft के क्रैश के बाद Russia का ये सपने के ऊपर भी पानी फेर गया और फिर 2020 में महामारी फैलने के बाद 2020 में जो प्लान था उसे भी डिले करना पड़ रहा है। दोस्तों, हाल ही के कुछ घटना जिस तरीके से Russian aircraft manufacturer के लिए एक सरदर्द बना हुआ था, उसके ऊपर और एक बड़ा प्रहार इंडियन Air Force के तरफ से हाल ही में ही किया गया। दोस्तों, इतना मुश्किलों के बावजूद यूनाइटेड aircraft corporation को तब थोड़ा राहत मिला था जब व्लादिमीर पुतिन की तरफ से ऐसा छिहत्तर फाइटर एयरक्राफ्टों को जल्द से जल्द खरीद के अपने बेड़े में शामिल करने का बात कहा गया था। इन एयरक्राफ्टों के ऑर्डरों के बाद Russia के trade and industry minister Denis Manturov की तरफ से भी इंडिया को लेकर एक पॉजिटिव बयान दिया गया था, जहां पे उनका कहना था कि Russian Air Force में इन एयरक्राफ्टों को बड़े संख्या में शामिल करने के बाद इंडिया के तरफ से भी इन एयरक्राफ्टों को खरीदे जाने का संभावनाएं बढ़ जाएगा और इंडिया का जो जरूरत है उसे भी Russia की तरफ से पूरा किया जा रहा है और इंडिया के कहने के मुताबिक इन एयरक्राफ्टों के लिए एक इंजन का डेवलपमेंट भी किया जा रहा है। और दोस्तों, इन्हीं बातों के बाद यूनाइटेड aircraft corporation को भी लगने लगा था कि इंडियन Air Force की तरफ से भी इन एयरक्राफ्टों को लेके एक बड़ा ऑर्डर दिया जा सकता है, जबकि इंडिया के साथ ज्वाइंटली इन एयरक्राफ्टों को भारत में प्रोड्यूस करने के प्लान के तहत भी यूनाइटेड aircraft corporation आगे बढ़ रहा था। दोस्तों, इंडियन Air Force के साथ अगर Russia के ये समझौते के ऊपर कोई भी काम आगे बढ़ता तो ये कई बिलियन डॉलर का डील होता, जिसका फायदा Russian United aircraft corporation को आने वाले कई दशकों तक मिलता। उन्नीस में सुखोई ब्यूरो के साथ भारत का जो सुखोई थर्टी एम के फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर समझौता हुआ था, उसका मुनाफा अभी भी Russia को मिल रहा है। और आप लोग समझ सकते होंगे कि आने वाले और कितना साल तक Russia को इन एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस और स्पेयर पार्ट्स को लेके ऐसे ही मुनाफा मिलता रहेगा। पर दोस्तों, मुश्किलें तो तब आने लगा जब Russia के तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को लेके पॉजिटिव कोई डेवलपमेंट करने में सफलता नहीं मिला। इवन इन मामलों में जानकारी रखने वाले लोगों का तो ये भी कहना है कि भारत और Russia के बीच में इन एयरक्राफ्टों को लेकर टेक्नोलॉजी शेयर और वर्क शेयर को लेके भी कई दुविधाएँ है, जिसे लेके भारत पहले से ही काफ़ी ज़्यादा नाराज़ था। Russia के तरफ़ से भारत को इन एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी शेयर को लेके थोड़ा बहुत अनाकनी किया जा रहा था, जबकि यह भी बात सही है कि कोई भी देश किसी और देश को stealth रिलेटेड और इंजन रिलेटेड टेक्नोलॉजी देने के लिए कभी भी इतना हद तक आगे नहीं बढ़ता है। और दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स दुनिया का चौथा सबसे बड़ा एयरफोर्स होने की वजह से और कितने साल तक दूसरे देशों के फाइटर एयरक्राफ्टों के साथ अपने एयरफोर्स को मेंटेन करे। ये जहाँ पे एक तरीके से काफ़ी हैवी कॉस्टली होता है, वहीं पे ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा असर डालता है। और ऐसे वक्त में जब इंडिया एक ग्रोइंग सुपर पावर होने जा रहा है तो इंडियन एयरफोर्स को भी सेल्फ रिलायंस होने का ज़रूरत है। और इसी चीज़ों को देखते हुए ही इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से डिसाइड किया गया कि इंडिजीनियस फाइटर एयरक्राफ्टों की तरफ़ ही इंडियन एयरफोर्स आने वाले समय में आगे बढ़ेगा, जिसका एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल तेजस एयरक्राफ्ट है, जिसका मार्क वन वर्जन के एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी एयरफोर्स में शामिल किया जा चुका है, जबकि मार्क वन ए वर्जन एयरक्राफ्टों को लेकर भी जल्द ही ऑर्डर प्लेस किया जाएगा। Indian air force self reliance होने के लिए फोर्थ जनरेशन और फोर्थ प्लस प्लस जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को डेवलप कर रहा है, जबकि फिफ्थ जनरेशन के लिए भी Indian air force self reliance होने के लिए इस तरीके का प्रोजेक्ट से बाहर निकल रहा है। दोस्तों, एक्सपर्टों का तो ये भी मानना है कि Russia के तरफ़ से सुखोई एस के डेवलपमेंट में डिले करना और एफजीएफए प्रोजेक्ट को में भारत के तरफ़ से किए गए इंप्रूवमेंटों के ऊपर काम ना करने के वजह से ही इस प्रोजेक्ट को 2018 में विड्रॉल किया गया था, जबकि 2018 से 2020 तक थोड़ा बहुत जो संभावनाएँ था उसे भी अब फाइनली खत्म कर दिया गया है। दोस्तों, आने वाले समय में इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में fifth generation fighter aircraft के हिसाब से एएमसीए सबसे पहले शामिल होने का संभावनाएँ हैं, जिसमें इंडिया के तरफ़ से बनाया हुआ एवियोनिक्स इंडिया का डिज़ाइन और इंडिया के ज़्यादातर कंपोनेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि इसका इंजनों के लिए डीआरडीओ और रॉयल्स रॉयस के बीच में भी हाल ही में एक मेमोरेंडम ऑफ़ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर हस्ताक्षर हुआ था, जिसके तहत एक 140 किलोन्यूटन के इंजन के ऊपर काम भी किया जा रहा है। पर प्रोजेक्ट डिले ना हो बोल के इंडियन एयरफोर्स के इन फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप बनाने के लिए और कुछ इनिशियल वर्जन के एयरक्राफ्टों को बनाने के लिए अमेरिकी कंपनियों के साथ भी समझौता हुआ है, जिसके तहत अमेरिका से जीई फोर वन फोर इंजनों को खरीदा जाएगा, जिसे तेजस मार्क टू के साथ साथ एएमसीए के इनिशियल वर्जनों में इस्तेमाल किया जाएगा। तो कुल मिला के जहाँ पे इंडिया द्वारा Sukhoi S U fifty seven project को कैंसिल करने के बाद एएमसीए के तरफ़ आगे बढ़ा जा रहा है, जो इंडिया के लिए एक पॉजिटिव साइन है, वहीं पे ये आने वाले समय में रशियन एविएशन इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बन सकता है। पर इस चिंता के विषय से निकलने के लिए भी Russia के तरफ़ से भारत के साथ दूसरे प्रोजेक्टों में भी आगे बढ़ने का कोशिश किया जा रहा है। आप सबको पता ही होगा कि भारत की तरफ़ से Russia से हाल ही में बारह सुखोई थर्टी एमकेआई का ऑर्डर दिया गया है, जबकि इसके साथ करीबन 21 पुराना MiG-29 फाइटर एयरक्राफ्ट भी खरीदा जाएगा, जबकि Russia भारत को मिग 35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट और वाई ए के वन जैसे टेनर एयरक्राफ्टों का भी ऑफर कर रहा है। और अगर इंडिया की तरफ से FGFA को कैंसिल करने के बाद अगर इन एयरक्राफ्टों को लेकर भी कंसिडर किया जाता है तो थोड़ा बहुत रियायत रशियन मैन्युफैक्चररों को मिल सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।